So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके आईफोन में जब आप लोग डाटा ट्रांसफ़र करते हैं बट आपको वहाँ पे शो होता है unable to complete data transfer and आपका डाटा ट्रांसफ़र नहीं होता है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके आईफोन में, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप अपने आईफोन को एक बार स्विच ऑफ करें, फिर स्विच ऑन करें, फिर आप लोग ट्राई कर लीजिएगा। हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। या फिर किसी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आती है तो आप जाए अपने आईफोन की सेटिंग्स पे, देन आप क्लिक करें जनरल पे, स्क्रॉल डाउन करेंगे आपको ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन का, इस पर क्लिक करें, रीसेट पे क्लिक करें और सिंपल आपको अपने आईफोन की जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है, इसमें जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगी, देन आपकी प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। ठीक है, एंड ऑल सेटिंग्स को रीसेट करने से आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.